Hello friends, Khushi knitting creation में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, जो हम ये कार्डिगन बना रहे थे, आज ये इसका थर्ड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हमने इसे गले से बनाना स्टार्ट किया था और देखिए यहाँ से बनाते हुए हमने यहाँ तक बनाया था फर्स्ट पार्ट में, और सेकंड पार्ट में हमने ये नीचे पैटर्न बनाना सिखाया था। आज ये इसका थर्ड पार्ट है। इसमें हम आपको देखिए ये बटन पट्टी बनाना सिखाएंगे कि ये किस तरह से बनेगी, और इसमें हम देखिए ये बाजू बनाना सीखेंगे कि ये बाजू हम किस तरह से बनाएंगे। देखिए इस तरह से हमारी ये बाजू बनी है। देखिए इस ये बनाई है हमने बाजू, और इसे किस तरह से बनाएंगे ये हम आपको स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाएंगे। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आई होगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें हम सीधी साइड से बाजू बनाना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए देखिए यहाँ पर ये देखिए यहाँ से हमने बाजू अलग किया था अपना बैक और फ्रंट के पार्ट को। तो देखिए यहाँ पर ये दिखाई देगा, तो हम यहीं से देखिए यहाँ पे हमने इसे ज्वाइंट किया था, तो नेक्स्ट चेन से यहाँ पर हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने एक बार बनाया, तीन चेन बना ली है हमने। अब हम धागा लेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट चेन के अंदर हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो हो गया, फिर से बनाएंगे, ये तीन हो गया। देखिए जब हमने ये वाला पैटर्न डाला था तो हम पफ के बाद हमारे पास दो चेन आती थी, तो उसमें हम एक एक बार बनाते थे। तो यहाँ पर भी हम सेम ऐसे ही बनाएंगे। पफ पे हम यहाँ पर तो दो बार बनाते थे और फिर हम एक एक बार बनाते थे। देखिए ये देख, तो इस बार हम पफ के ऊपर एक बनाएंगे और जो नेक्स्ट दो चेन होगी उनके अंदर हम एक एक बार बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे। यहाँ पर देखिए ये तीन हो गई। ये हमने सात पफ के अंदर हमने तीन तीन बार बनाना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पफ में हमने तीन तीन फंदे बनाते हुए जाएंगे, एक पफ के ऊपर और दो हम अलग से हैं चेन हमारी उसमें। तो हम ये बनाएंगे। देखिए ये हमारा पफ की चेन है, इसके अंदर देखिए हमने एक बार बनाया और उसके बाद देखिए यहाँ पर ये दो चेन है हमारी, एक और दो, और फिर ये हमारी पफ की चेन है। तो इनमें भी हम एक एक बार बनाएंगे। धागा लेंगे, एक बार बनाएंगे, फिर से एक बार बनाएंगे, ये तीन हो गए। फिर से हमारे पास ये पफ की चेन आ गई है। देखिए एक दो तीन, इनमें हम एक एक बनाएंगे। तो इस तरह से हम एक एक बनाते हुए हम सात पफ तक बना लेते हैं। फिर नेक्स्ट पफ आ गया हमारा, इसमें एक बार बनाएंगे, फिर से एक एक बार बनाएंगे।
देखिए इस तरह से। तो हम सात पफ तक एक एक बना लेते हैं। देखिए सात पफ हमने बना लिया है, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। सात पफ तक हमने तीन तीन बनाए हैं। अब हम इसके बाद देखिए यहाँ से भी हम सात पफ काउंट करेंगे। इस पफ को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे बैक और फ्रंट में आया था। जैसे हमने इसे छोड़ा है सेम देखिए जैसे हमने यहाँ पर छोड़ा है ऐसे ही हम इसे छोड़ेंगे। और अब हम एक दो तीन चार पाँच छः और एक ये सात यहाँ तक, और इसके बीच में जितने भी हमारे यहाँ पर पफ आएंगे इनमें हम दो दो बार बनाएंगे और बाकी नीचे से यहाँ से यहाँ तक हम दो दो बनाएंगे और सात में हमने तीन बनाए हैं, सात पफ में हमने यहाँ पर तीन बनाए हैं। तो इस तरह से बनाएंगे। अब जितने भी हैं हमारे यहाँ पर हम दो दो बनाएंगे। एक तो हम बनाएंगे ये पफ के ऊपर एक बनाया, फिर हम बीच में देखिए इस वाली चेन को हम छोड़ देंगे और जो बीच वाली है उस पर बनाएंगे। एक हमने चेन इसमें छोड़ दी है। फिर हम पफ वाली चेन में बनाएंगे, इसमें एक बनाया, फिर हमने पफ के बाद जो चेन आई है देखिए ये वाली चेन है, इसे हम छोड़ देंगे और नेक्स्ट चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये हमारी एक एक चेन हमने छोड़ दी है इस तरह से। फिर से एक बनाएंगे, देखिए फिर से बनाएंगे, एक हमने यहाँ पर बनाया, फिर एक हमने पफ के ऊपर बनाया, फिर से एक चेन छोड़ेंगे और नेक्स्ट में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से नेक्स्ट चेन में एक एक चेन हमने छोड़नी है। तो बना लेते हैं, जब तक हमारे यहाँ पर नीचे सात पफ नहीं रह जाते तब तक हम ये बनाएंगे और फिर हम उनमें तीन तीन चेन बनाएंगे। तो ये राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए बनाते हुए हमारा राउंड यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर देखिए ये हमारे पास एक डबल क्रोशिया ये बचा हुआ है और एक ये दो, और इन दोनों के बीच में जो स्पेस बना है ये चेन का, तो ये तीन हो गए हमारे पास। अब हम इसे देखिए तीनों को किस तरह से ख़त्म करेंगे। यहाँ पर हम धागा लेंगे, ये जो डबल क्रोशिया है देखिए ये आपको डबल क्रोशिया दिखाई देगा, इस डबल क्रोशिया पर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, हाफ रखेंगे, इसे कंप्लीट नहीं करेंगे। फिर से धागा लेंगे और जो इन दोनों डबल क्रोशिया के बीच में जो चेन है इसके अंदर भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसे हम हाफ रखेंगे। ये दो हो गए। फिर से धागा लेंगे, एक डबल क्रोशिया देखिए ये है हमारा, इस पर भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसे भी हम होल्ड रखेंगे। धागा लेंगे एक देखिए यहाँ पर जो ये डबल क्रोशिया है पफ का, इसके ऊपर भी हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास ये चार, एक दो तीन चार पाँच हो गए हैं। इन पांचों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट करने के बाद देखिए इस तरह से हमने एक साथ इन पांचों को कंप्लीट किया है। और अब हम इसे यहाँ पर जो ये हमने थ्री की चेन बनाई है इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिए से इसे हम कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से कंप्लीट किया। अब देखिए यहाँ पर जो स्पेस आना था हमारा, जो होल बनना था वो फिनिश हो गया है। जब भी हम यहाँ पर बाजुएं उठाएंगे तो यहाँ पर हम इसी तरह से फंदे उठाकर उन्हें होल्ड रखेंगे हाफ डबल क्रोशिया में और फिर एक साथ हम इन सभी को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए स्पेस नहीं बनने का, स्पेस नहीं आएगा और बिल्कुल परफेक्ट इसकी फिनिशिंग आएगी। अब हम इस पर अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर अब हम एक चेन लेंगे और नेक्स्ट चेन में हम इसमें सिंगल क्रोशिया, ये देखिए एक बार हमने सिंगल क्रोशिया किया, ये हमारा एक हो गया। फिर से करेंगे दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बार हमने किया। अब हम यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, और तीन डबल क्रोशिया छोड़ेंगे, सॉरी तीन चेन छोड़ेंगे। देखिए यहाँ से एक दो तीन और फोर्थ चेन में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर से एक बार हो गया, दो तीन चार पाँच, एक दो तीन, फिर तीन चेन छोड़ेंगे, एक दो तीन, और फोर्थ चेन में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर से हम पाँच बनाएंगे, ये दो हो गया, तीन चार पाँच, एक दो तीन, नीचे से तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन के अंदर हम फिर से सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम पांच चेन में सिंगल क्रोशिया और फिर तीन चेन बनाएंगे और नीचे से हम तीन चेन छोड़ेंगे और सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच। तो बनाते हुए देखिए इस तरह से हम राउंड कंप्लीट करेंगे। जैसे यहाँ पर हमारा ये देखिए लूप आया है, एक दो तीन, तीन लूप आ गए हैं। तो इसी तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर देखिए ये हमारे पास तीन चेन बची हुई है। देखिए यहाँ पे काउंट करेंगे एक दो और एक ये तीन, तीन चेन छोड़ेंगे और हम इसे जहाँ से हमने इसकी स्टार्टिंग की थी, फर्स्ट चेन बनाई थी, यहाँ पर हम इसे इस तरह से सिंगल क्रोशिया करेंगे और यहाँ पर ये हमारा पैटर्न बनकर कंप्लीट हो चुका है। और अब हम देखिए इसमें एक दो तीन चेन बनाएंगे देखिए अगर अब ये जो हमने पैटर्न डाले हैं, लूप बनाए हैं, इन्हें काउंट करेंगे तो देखिए एक, यहाँ पर देखिए ये हमारा है धागा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, एक ये आठ, आठ हमने बना लिए हैं। अब हम इन पर आठ पर हम पैटर्न डालेंगे। तो पहले हमने ये देखिए तीन चेन बना ली है। अब हम बनाएंगे तीन चेन हमने डबल क्रोशिया की हाइट के लिए बनाई है और दो चेन हम गैपिंग के लिए बनाएंगे। ये दो हो गई, धागा लेंगे। देखिए ये पांच हैं हमारे पास, इनमें हम फर्स्ट में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, इसे हम हाफ बनाएंगे, फिर से धागा लेंगे और जो हमारी लास्ट वाली चेन है इस पर भी हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, और इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से बनकर आएगी, हमारी एक उल्टी वी बन गई है। अब हम दो चेन बनाएंगे, धागा लेंगे और जो ये हमारा लूप है इसके अंदर हम पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, फिर से लेंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन, चार, पाँच। पाँच बार हमने देखिए बना लिया है। फिर से हम बनाएंगे एक, दो और धागा लेंगे। फिर अब देखिए फिर से धागा लेंगे और ये देखिए हमने यहाँ पर पांच सिंगल क्रोशिया बनाए थे, तो पहले पर हम बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिया, एक बार बनाया, धागा लेंगे और ये लास्ट है, लास्ट पर हम बनाएंगे। जैसे हमने पैटर्न डाला था सेम वही पैटर्न हम यहाँ पर रिपीट करेंगे। फिर दो चेन लेंगे, धागा लेंगे और इस लूप के अंदर हम पांच बार बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए हम राउंड कंप्लीट करें। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर हमने दो चेन बनाई है और देखिए ये हमने पांच चेन बनाई थी, तो एक, दो, तीन, थर्ड चेन में हम इसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करें। देखिए इस तरह से स्लिप स्टिच किया है। अब हम यहाँ पर एक, दो, तीन चेन लेंगे, धागा लेंगे। यहाँ पर अब हम कोई भी चेन एक्स्ट्रा नहीं लेंगे और ये वी के अंदर हम डबल क्रोशिया, तीन चेन, फिर से वन डबल क्रोशिया। तो देखिए इस तरह से ये हमने वन डबल ये वी बनाई, ये हमारी उल्टी और ये हमारी सीधी वी बनी है। अब फिर से धागा लेंगे, कोई भी चेन नहीं बनानी है और हम यहाँ पर ये हमने पांच डबल क्रोशिया बनाया था, तो हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बना लेते हैं। तो ये तीन हो गए, दो बचे हैं, इनके अंदर भी हम वन डबल क्रोशिया, फिर से वन डबल क्रोशिया। तो देखिए ये हमने पांच बना लिए।
अब धागा लेंगे। देखिए फिर से हम यहाँ पर धागा लेंगे, चेन नहीं बनानी है और इस वी के नीचे से हम डबल क्रोशिया धागा निकालेंगे और वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब हम इसमें तीन चेन बनाएँगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से बनाया, फिर से धागा लेंगे और ये हमारे पास पाँच डबल क्रोशिया है तो इनके ऊपर हम पाँच डबल क्रोशिया बनाएँगे। देखिए इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर देखिए अब हम इसे थर्ड चेन के साथ स्लीव स्टिच करेंगे। यहाँ पर है, ये थर्ड चेन है, इसमें हमने स्लीव स्टिच किया है और देखिए पैटर्न हमारा कुछ इस तरह से बनकर आया है। फिर से हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे। जो ये हमारी वी है इसके अंदर हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए हमने पांच डबल क्रोशिया बनाया, धागा लेंगे और देखिए अब हम यहाँ पर पहले दो चेन बनाएंगे और फिर हम ये उल्टे वाले वी बनाएंगे। दो चेन बनाएंगे, एक, दो, धागा लेंगे। ये हमारी फर्स्ट चेन है फर्स्ट डबल क्रोशिया की, इसके ऊपर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, इसे हम कंप्लीट नहीं करेंगे, फिर से धागा लेंगे और ये हमारा देखिए ये लास्ट डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर भी हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो इस तरह से ये हमारी उल्टी वी बनकर आई है। अब हम यहाँ पर दो चेन लेंगे, धागा लेंगे और फिर से हम इस वी के अंदर हम पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, ये दो हो गया, फिर से बनाएंगे तीन, फिर से बनाएंगे चार, पाँच। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर हमने दो चेन बनाई है। फिर से हम इसे थर्ड चेन के साथ स्लीव स्टिच करेंगे। इस तरह से स्लीव स्टिच किया और देखिए पैटर्न हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। जैसे हमने नीचे यहाँ पर पैटर्न बनाया था सेम ऐसे ही हम ये पैटर्न बनाते हुए रिपीट करेंगे। और यहाँ पर देखिए ये इसे हम एक पैटर्न काउंट करेंगे, इन दो रो को हम एक पैटर्न काउंट करेंगे। तो हम इसी तरह से बनाते हुए पांच राउंड बनाकर कंप्लीट करेंगे, यानी पांच पैटर्न बनाएंगे। एक हमने बना लिया है, चार और बना लेते हैं, तो हम बनाकर फिर आपको आगे दिखाएंगे।
देखिए पांच राउंड हमने बनाकर कंप्लीट किए हैं और इसकी लेंथ देखिए यहाँ तक आ गई है। यहाँ से हम काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार और पाँच। पाँच हमने कंप्लीट किए हैं। अब हम इसमें पैटर्न को कम करेंगे। आप अपनी बाजू में जितना भी आपको ये लंबी रखनी है, जहाँ तक हमारी कोहनी है वहाँ तक हम इसकी लेंथ रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा हाथ पतला होता हुआ आता है तो हम इसमें थोड़ी सी शेप देंगे। तो वो किस तरह से बनाएंगे, हाफ बाजू बनाने के बाद ये हमने देखिए पाँच में बना ली है। अब हम इसमें आगे शेप देंगे। तो यहाँ पर हम पैटर्न कम करेंगे तो वो किस तरह से करेंगे देखिए, यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे। और ये देखिए पांच पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारे पास ये वी आई है। इस वी के अंदर अब हम पैटर्न नहीं बनाएंगे। तो वो देखिए किस तरह से एक, दो, तीन धागा लेंगे और यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर हम कम करते हुए जाएंगे। एक बार बनाया, फिर से बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन। यहाँ पर हमने तीन डबल क्रो, सॉरी, दो डबल क्रोशिया कम किया है तो यहाँ पर बना लिया है। धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे। देखिए यहाँ पर भी हमने दो चेन नहीं बनाई है। दो पहले जब हम पैटर्न बनाते हैं तो हम यहाँ पर पहले पांच चेन बनाते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर दो, सॉरी, तीन चेन रखी है और तीन डबल क्रोशिया रखा है। दो चेन हमारी यहाँ पर कम हो गई और अब हम यहाँ पर भी दो चेन नहीं बनाएंगे तो दो चेन हमारे ये कम हो जाएंगे। तो अब हम धागा लेंगे और यहाँ पर देखिए वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने वन डबल क्रोशिया बनाया, धागा लेंगे और यहाँ पर हम अब वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसे भी हम हाफ रखेंगे और इस तरह से हम इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो देखिए इस तरह से अब हम यहाँ पर हम दो चेन लेंगे, यहाँ पर नहीं ली है, यहाँ पर लेंगे, आगे लेंगे एक, दो। यहाँ पर जब हमने पैटर्न कम किया है तब हमने दो चेन नहीं ली है, हमने यहाँ पर ली है दो चेन हमने बना ली। अब हम धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर नेक्स्ट वी के अंदर पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच बना लिया। अब देखिए फिर से हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और नेक्स्ट पैटर्न बनाना स्टार्ट करेंगे। One double crochet, half double crochet लिया है, फिर से हम यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया और अब हम इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। दो चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब हम यहाँ पर देखिए हमने दो चेन बनानी थी वो हम नहीं बनाएंगे। यहाँ पर भी हमने दो चेन नहीं बनाई थी तो ये जो हमारा वन डबल क्रोशिया है इसे हम देखिए थर्ड चेन के साथ single crochet sorry slip stitch करेंगे थर्ड चेन के साथ।
इस तरह से हमने स्लीव स्टिच किया है। और देखिए आगे बनाएंगे हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और यहाँ पर फिर से हम नेक्स्ट चेन के अंदर वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो, फिर से बनाएंगे तीन, यहाँ पर बनाएंगे चार, एक और ये जो हमारी वी है इसके अंदर देखिए ये चेन है यहाँ पर बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास ये पांच डबल क्रोशिया हो जाएगा। अब फिर से हम धागा लेंगे, यहाँ पर हम एक चेन लेंगे गैपिंग के लिए। यहाँ पर हमने एक चेन बनाई है गैपिंग लेने के लिए, धागा लेंगे और फिर हमारे पास यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया है, इनके ऊपर हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच हमने बनाई। फिर हम धागा लेंगे और यहाँ पर हम देखिए वी बनाएंगे। यहाँ पर हम कोई भी चेन की गैपिंग नहीं लेंगे क्योंकि ये हमारे, हमने जो ये कम किया है पैटर्न, इसे अलग रखने के लिए हमने यहाँ पर एक चेन की गैपिंग ली है। तो यहाँ पर फिर से हम दो चेन लेंगे और फिर हम यहाँ पर वी बनाएंगे। फिर से हम नेक्स्ट चेन डबल क्रोशिया है पांच, इनके ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ पर हम वी बनाएंगे। तो पैटर्न हम बनाते हुए रिपीट करेंगे और राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब हम फिर से यहाँ पर आ गए हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया बनाया था और ये जो हमारी वी है यहाँ पर भी एक चेन है। यहाँ पर पहले हम एक चेन की गैपिंग लेंगे, फिर से हम धागा लेंगे और यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने एक डबल क्रोशिया बनाया और थर्ड चेन में हम इसे स्लीव स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से हमने स्लीव स्टिच किया है। यहाँ पर अब हमारे पास ये छः डबल क्रोशिया है। अब हम इसमें इस राउंड में क्या करेंगे, एक चेन ये छोड़ देंगे, एक ये चेन छोड़ेंगे, तो हमारे पास यहाँ पर चार डबल क्रोशिया रह जाएगा। तो तीन चेन बना लेते हैं। ये हमने वन डबल क्रोशिया की हाइट के लिए बनाई है। अब हम इस डबल क्रोशिया को छोड़ देंगे, तो फिर हम नेक्स्ट में वन डबल क्रोशिया, ये दो हो गए, फिर से छोड़ेंगे तीन और फिर से बनाएंगे चार। ये हमने चार बना लिए हैं, एक हम इसे छोड़ देंगे। अब हम दो चेन बनाएंगे, एक दो, धागा लेंगे और यहाँ पर हम वी बनाएंगे। उसके लिए पहले हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया, धागा लेंगे, फिर ये हमारा लास्ट है तो यहाँ पर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। इन दोनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर हम दो चेन लेंगे और यहाँ पर हम देखिए पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे वी के अंदर, एक दो तीन चार पाँच। देखिए पाँच बनाए, फिर से दो चेन लेंगे और फिर हम ये पैटर्न रिपीट करेंगे। तो देखिए इस तरह से ये लास्ट है, इसमें बनाएँगे और इसे हम इस तरह से कंप्लीट करेंगे। दो चेन लेंगे और वी के अंदर हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे और फिर आगे आपको यहाँ पे आने के बाद बताएंगे कैसे बनाना है। देखिए अब हमारा राउंड कंप्लीट हो चुका है और अब हम यहाँ पर आ गए हैं। इसे हम थर्ड चेन के साथ स्लिप स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से। अब फिर से हम एक नेक्स्ट चेन में जाएंगे, सॉरी यहाँ पर हम नेक्स्ट चेन में जाएंगे। एक हमने यहाँ से इस जो हमने थ्री की चेन छोड़ी बनाई थी इसे छोड़ेंगे, एक इस डबल क्रोशिया को। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो चेन है, इनके अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन डबल क्रोशिया बनाया, फिर से हम डबल क्रोशिया, ये दो हो गए हमारे पास। अब हम यहाँ पर धागा लेंगे और यहाँ पर हम वी बनाएंगे। वन डबल क्रोशिया, दो चेन और हम यहाँ पर बनाएंगे वन डबल, सॉरी तीन चेन लेनी है यहाँ पर, तीन चेन और वन डबल क्रोशिया। देखिए ये हम, देखिए अब हम यहाँ पर धागा लेंगे और यहाँ पर हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए इस तरह से, इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और अब हम देखिए यहाँ पर जो ये हमने थ्री चेन बनाई थी इसकी थर्ड चेन में हम स्लीव स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से ये पैटर्न हमारा देखिए कंप्लीट हो चुका है और अब हम फिर से इस पर बनाएंगे। यहाँ पर देखिए हम ये हमारी दो डबल क्रोशिया है और ये दो हमारी वी है। तीन डबल क्रोशिया हम यहाँ पर बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया हम यहाँ पर बनाएंगे और तीन हम यहाँ पर बनाएंगे। तो ये दो पैटर्न और हम कम करेंगे। तो अगर आप पहले अपने हाथ में बाजू में डालकर देखिएगा कि यहाँ से चौड़ाई आपको सही आ रही है या नहीं। अगर आपको सही है तो आप ये पैटर्न कंटिन्यू बनाइएगा और यहाँ अगर आपको ये लूज़ है तो आप फिर यहाँ से ऐसे ही बनाइएगा जैसे अब मैं आपको बताऊंगी। अगर आपको ये यहाँ तक बाजू बिल्कुल सही आ रही है तो आप यहाँ पर पैटर्न स्टार्ट करिएगा। पैटर्न एक बार मैं बता देती हूँ, अगर आपको यहाँ से सही है तो हम किस तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर हम पहले दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये हमने दो डबल क्रोशिया बनाया है, फिर हम यहाँ पर पाँच डबल क्रोशिया बनाएँगे। जब हम राउंड कंप्लीट करके आएँगे तो उसके बाद हमारी ये दो डबल क्रोशिया के ऊपर हमारी वी बनेगी और वी बनने के बाद ये जो हम उल्टी वी बनाएँगे वो नहीं बनाएँगे। यहाँ पर हम उल्टी वी नहीं बनाएँगे। जब हम पैटर्न बनाएँगे तो हम ये सीधी वाली वी बनाएँगे। जब उल्टी वी का रो होगा तो हम इस वाली रो में हम ये दो रहने देंगे और जब ये हमारी उल्टी रो का पैटर्न आएगा, जब हम सॉरी सीधी रो का पैटर्न आएगा ये वाला, तो हम यहाँ पर वी बना लेंगे। इस दोनों चेन के, दोनों डबल क्रोशिया के बीच में हम यहाँ पर वी बनाएँगे और पैटर्न कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारी वी हो जाएगी और यहाँ पर हमारे ये डबल क्रोशिया हो जाएँगे। अब यहाँ अगर आपको बिल्कुल ठीक है तो ऐसे ही पैटर्न बनेगा। अगर आपको बाजू यहाँ पर भी आकर लूज़ लग रही है, देखिए ये वाली लूज़ है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये तीन ये जो हमारे ये दो पैटर्न है उन्हें भी हम कम करेंगे। अब देखिए यहाँ पर मेरे मेरे को ये बाजू लूज़ है तो हम यहाँ पर इसे कम करेंगे। तो देखिए किस तरह से कम करेंगे। देखिए यहाँ पर ये दो डबल क्रोशिया बनाया है, अब हम यहाँ पर भी दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। वन डबल क्रोशिया एक बार और बनाएँगे तो ये देखिए दो हो गए। तो यहाँ पर भी देखिए दो ये हैं और दो ये चार हो गए, दो हम यहाँ पर बनाएँगे तो ये टोटल हमारे पास छः डबल क्रोशिया हो जाएगा। जैसे देखिए छः हमारे पास यहाँ पर थे, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, सेम ऐसे ही हो जाएँगे। छः हमारे ये हो जाएँगे, ऊपर हो जाएँगे, दो ये है, दो ये और दो यहाँ पर होंगे। जैसे हम इसे कम करते हुए हमने बनाया था, सेम ऐसे ही कम करते हुए हम यहाँ पर बनाएँगे। तो अब देखिए यहाँ पर हैं हम, ये एक दो तीन, तीन रो हम इसकी बना लेते हैं। जब हमारे पास यहाँ पर दो बच जाएगा तब तक हम ये तीन रो बनाएँगे। सेम ऐसे ही बनाना है। पहले हम, हमारे पास ये छः है, छः के ऊपर हमारे पास चार हो जाएँगे, फिर ये दो हो जाएँगे। तो हम बनाकर राउंड कंप्लीट कर लेते हैं ये तीन रो, फिर आगे आपको दिखाएँगे। बनाना सेम ऐसे ही है जैसे हमने यहाँ पर बनाया है। देखिए ये हमने दो पैटर्न इसके कम कर लिए हैं और बनने के बाद देखिए इसका लुक बाजू का कुछ इस तरह से आया है। और अब हम यहाँ पर काउंट करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर छः पैटर्न बचे हैं और इन छः पैटर्न को हम आगे बढ़ाते हुए जाएँगे और अपनी बाजू की लेंथ कंप्लीट करेंगे। देखिए देखिए यहाँ पर अब हम, हमारे पास ये दो बचे हुए हैं डबल क्रोशिया और अब इन दो के ऊपर हम वी कैसे बनाएँगे तो देखिए यहाँ पर हम, हमने उल्टी वी बनाई थी, अब यहाँ पर हमारी सीधी बनेगी और यहाँ पर हमने पैटर्न कम किया था तो यहाँ पर हमारे पास देखिए ये दो डबल क्रोशिया है। तो यहाँ पर हम पैटर्न आगे कैसे बढ़ाएँगे, देखिए इसे हम यहाँ पर हमने दो चेन बनाई है, थर्ड चेन के साथ स्लीव स्टिच करेंगे, एक दो तीन, और ये हमारी थर्ड चेन है, स्लीव स्टिच करेंगे। अब देखिए धागा लेंगे, सॉरी धागा नहीं लेंगे और हम इसको क्रोशिया हुक को यहाँ पर बीच में लेंगे और इस तरह से स्लीव स्टिच करेंगे। यहाँ पर हम सेंटर में आ गए हैं। अब फिर से एक दो तीन चार पाँच, ये हमने तीन डबल क्रोशिया हाइट के लिए लिया है, डबल क्रोशिया के दो हमने गैपिंग के लिए, और धागा लेंगे, फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये एक हमारी वी बन गई। अब इस वी के ऊपर हम पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए छः डबल क्रोशिया है तो छः डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, सॉरी पाँच है तो इनके ऊपर हमने पाँच बनाए। अब यहाँ पर देखिए ये हमारी उल्टी हुई है तो इसे हम सीधी बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया, तीन चेन लेंगे, फिर से हम यहाँ पर वन डबल क्रोशिया। तो देखिए आगे हम इसी तरह से पैटर्न बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब हम यहाँ पर इसे थर्ड चेन के साथ स्लिप स्टिच करेंगे। एक दो तीन, ये हमारी थर्ड चेन है, यहाँ पर हमने इसे स्लिप स्टिच किया है। अब फिर से हम यहाँ पर छः डबल क्रोशिया, सॉरी पाँच डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पर हम ये उल्टी वी बनाएंगे। पैटर्न हम अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर देखेंगे तो हमारे पास देखिए छः पैटर्न बनकर आएंगे। एक हमारी ये वी है, एक दो तीन, तीन यहाँ पर है, चार पाँच और एक ये छः। तो ये छः पैटर्न देखिए हमारे इस तरह से बनकर आएंगे और हम ये छः पैटर्न रिपीट करते हुए अपनी बाजू की लेंथ कंप्लीट करेंगे। तो हम ये लेंथ कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे। देखिए ये लेंथ हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर हमने देखिए इसमें आठ पैटर्न की लेंथ रखी है। आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग बनाइएगा जितने भी आपको लंबी रखनी है। हमने यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक ये आठ, आठ रो बनाने के बाद जैसे हमने नीचे वी के अंदर हमने ये नौ डबल क्रोशिया बनाया था वैसे ही हमने यहाँ पर भी बनाया है। देखिए आठ ये हमारे कंप्लीट हो गए थे और फिर हमने यहाँ पर जो वी आई थी उसके अंदर हमने नौ नौ डबल क्रोशिया बनाया है और यहाँ पर बीच वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हमने इसे ज्वाइंट किया है। देखिए जैसे हमने यहाँ पर नीचे बनाया था, देखिए यहाँ पर सेम ऐसे ही हमने ये बाजू में बनाया है। तो आप भी इसी तरह से बनाइएगा और बनने के बाद देखिए हमारी बाजू कितनी देखिए कितनी प्यारी हमारी ये बाजू बनी है और बनने के बाद इसका लुक कुछ इस तरह से आया है। अब हम इसमें देखिए बटन पट्टी बनाएँगे और वो किस तरह से, तो देखिए देखिए यहाँ पर अब हम इसमें धागा ज्वाइंट करेंगे, बटन पट्टी बनानी है हमने यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर ये जो हमने दो सिंगल क्रोशिया बनाया था, यहाँ पर हम धागा ज्वाइंट करेंगे इस तरह से। एक चेन बनाई है, एक और चेन बनाएँगे। यहाँ पर देखिए हमने ये दो चेन बनाई है, यहाँ पर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो धागा लेंगे और देखिए यहाँ पर हम एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर से धागा लेंगे। देखिए ये जो हमारा डबल क्रोशिया है इसके अंदर हम दो बार बनाएँगे हाफ डबल क्रोशिया। एक बार बनाया, धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर दो बार हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर से धागा लेंगे। ये हमारे पास फिर से डबल क्रोशिया आ गया है। हर एक डबल क्रोशिया के अंदर हम दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। देखिए ये फिर से हमारे पास ये दो डबल क्रोशिया, एक ये है एक ये है, तो इनके अंदर भी हम दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक बार बनाया, फिर से बनाएँगे, ये दो हो गई, फिर से धागा लेंगे, फिर से हम दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक बार बनाया, फिर से बनाएँगे दो, धागा लेंगे, फिर से हम यहाँ पर दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये दो बार हो गया। फिर से इसी तरह से बनाते हुए हम हर एक डबल क्रोशिया के अंदर, देखिए ये भी डबल क्रोशिया है, यहाँ पर भी ये हमारे हर चेन में यहाँ पर ये दो दो सॉरी डबल क्रोशिया है और इनके अंदर हम दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और अब हम इसे देखिए यहाँ पर लास्ट में है हम गले के पास और यहाँ पर धागा लेंगे और एक बार हम यहाँ पर ये हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। यहाँ पर हमने जो ये हाफ डबल क्रोशिया की रो बनाई थी तो इसके अंदर हमने एक बार बनाया है। अब हम यहाँ पर दो चेन लेंगे, रन करेंगे, धागा लेंगे और यहाँ पर देखिए नेक के पास हमें यहाँ पर एक बार और हाफ डबल क्रोशिया बनाया, ये हमने दो बार बनाया है। फिर से धागा लेंगे, एक बार और बनाएँगे तीन, एक बार और बनाएँगे चार। देखिए ऊपर हमने चार बार ये हाफ डबल क्रोशिया बनाया है गले के पास। बिल्कुल देखिए ये गला है, यहाँ पर हमने चार बार बनाया है। अब हम इसमें बटन होल बनाएँगे तो वो किस तरह से बनाएँगे, चार बार हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम यहाँ पर तीन चेन बनाएँगे, एक दो तीन। देखिए तीन चेन हमने बनाए हैं मीडियम बटन लगाने के लिए। अगर आपके बटन बड़े हैं तो आप यहाँ पर चेन भी ज़्यादा रखिएगा, जितनी आप चेन बनाइएगा उतना ही हम यहाँ से नीचे से चेन छोड़ देंगे, जिससे बटन आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ के बटन लिए हैं तो उसके लिए हमने यहाँ पर तीन चेन ली है। तो नीचे से भी हम देखिए यहाँ पर भी हम तीन चेन लेंगे, एक तीन चेन ली है तो नीचे से हम तीन चेन छोड़ेंगे, एक दो तीन, और फोर्थ चेन के अंदर हम इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। यहाँ पर हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया एक बार, धागा लेंगे, फिर से हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये हमने दो बार बनाया, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। देखिए ये ग्यारह हमने हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है। फिर से तीन चेन बनाएंगे। यहाँ पर हमने तीन चेन बनाई, नीचे से हम एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन के अंदर हम यहाँ पर इसमें हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे फोर्थ चेन के अंदर, इस तरह से बनाएंगे। और फिर ये हमारा एक होल बन गया। इसी तरह से हम फिर से ग्यारह हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और रो कंप्लीट करेंगे। तो ये रो हम बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं इस तरह से, तो बना लेते हैं। देखिए ये हमने बनाते हुए हम बटन पट्टी यहाँ तक लेकर आए हैं और यहाँ पर हमने देखिए ये बटन होल छोड़ा था, तो अब हम इस पर बनाएंगे। हमने यहाँ पर तीन चेन ली थी और नीचे से भी हमने तीन चेन छोड़ी थी, तो धागा लेंगे हम यहाँ पर तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन। यहाँ पर देखिए ये हमारा बटन होल बन गया। अब धागा लेंगे, फिर से हम हर एक चेन के अंदर हम यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए नेक्स्ट होल तक जाएंगे और उसमें भी हम तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हम बना लेते हैं यहाँ तक, फिर आगे आपको दिखाएंगे। देखिए बनाते हुए हम फिर से यहाँ पर आ गए हैं और यहाँ पर अब फिर से हम तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन। ये तीन बार हमने बना लिया है। तो ये हमारा देखिए बटन होल बन गया। अब फिर से नेक्स्ट चेन में जाएंगे, यहाँ पर भी हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और देखिए इस तरह से देखिए ये हमारे दो हैं बटन होल और इस तरह से बनाते हुए ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए ये रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आया है। देखिए यहाँ पर हम हमने देखिए इस तरह से हमारी ये बटन पट्टी बनी है और सेम ऐसे ही हम बनाते हुए दूसरी साइड में जाएंगे। दूसरी पट्टी में हम ये होल नहीं छोड़ेंगे, हर एक चेन के अंदर हम एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। देखिए दूसरी साइड भी हमने इसी तरह से बटन पट्टी बनाई है, हर एक चेन के अंदर यहाँ पर हमने ये दो दो बार बनाया है। देखिए नीचे हमने दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया लिया है और उसके ऊपर हमने हर एक चेन के अंदर एक एक हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए इसकी रो बनाकर कंप्लीट की है। तो आपको अब इसका फाइनल लुक दिखाएंगे कि बनने के बाद ये कैसे। देखिए बनने के बाद इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से बनकर आया है। देखिए बटन पट्टी भी कितनी प्यारी हमारी बनी है और ये देखिए हमारी बाजू। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.